नमस्कार दोस्तों, एन टीबी मोटिवेशन यूट्यूब चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है चाड़क के नीती की एक और वीडियो आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूँ चाड़क के नीती को पूरी तरह और अच्छे से समझने के लिए वीडियो को अंततक जरूर देगे क्यूंकि अधूरा ग्यान सदैब गातक होता है दोस्तों आपको ये भी पता नहीं होगा कि औरत के ऐसे सोने पर सबसे जल्दी घर में अमीरी आती है और जब औरत रात के समया ऐसे सोती है और सुबह में ये काम करती है तो यकीन मानिये ये मैं नहीं कहता बलकि शास्तर कहता है वो घर सबसे जल्दी करोड़ पती भी बन सकता है दोस्तों नीदे का ऐसी चीज है जो हर इंसान के लिए बहुत ही जरूरी होती है जब हम कुछ घंटों सो जाते हैं तो हमारे शरीर की सारी ठकान दूर हो जाती है और पूरी बोड़ी रिलेक्स हो जाती है फिर हमारे अंदर दो बारा काम करने के लिए बहुत सारी एनरजी आ जाती है दोस्तों बैसे तो सोने का सभी का एक अनुमानिक टाइम फिक्स होता है लेकिन कही बार ये नीद इतनी जोड से आती है कि व्यक्ति कभी भी और कहीं भी सो जाता है दोस्तों सोना व्यक्ति के लिए उतना ही जरूरी होता है जितना की खाने के लिए भोजन ऐसे में आज हम आपको बताएंगे कि महिलाओं के ऐसे सोने पर सबसे जल्दी कामियाबी मिलती है महिला जब ऐसे सोती है तो यकीन मानिये आपको अमीर होने से कोई भी रोक नहीं सकता और ये बाद शास्त्रों में भी लिखी हुई है इसलिए आप भी जान लें और रात में सोते समय ये काम जरूर करें तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको इसी के बारे में जराबिस्तार से बताएंगे नमबर एक दोस्तों शास्त्रों में इस पश्ट बताया गया है कि देर रात तक सोने बाली महिला पूरे घर का विनाश करती है और इससे माता लक्ष्मी रूट जाती है मानेताओं के अनुसार देर रात बे बज़े अगर कोई महिला जाती है तो इसका मतलब है कि आपके घर में परेशानिया आ सकती है इसलिए किसी भी महिला को बे बज़े देर रात तक नहीं जागना चाहिए ऐसा करने से दोश लगता है इसलिए सुबह जल्दी ही उट जाना च बिताती है तो बहाँ पर कभी भी राहु केतु और शनी की द्रिष्टी पर सकती है सच मायने में आपको ऐसा नहीं करना चाहिए जो महिला हमेशा सारा समय सोने में ही बिताती है तो सभी देवी देवता भी क्रोधित हो जाते हैं इसलिए सीमित मात्रा में ही सोना चाहिए ज नकारात्मकूर्जा से भरी बातों का जिकर बिलकुल भी ना करें। ऐसा करने से नकारात्मकूर्जा आकरशित होती है। और आपके सपनों में आकर या फिर आप पर हाबी हो सकती है। सोते समय मन में अच्छे बिचारों को लेकर ही सोना चाहिए। क्यूंकि इससे कामियाबी मिलती है नमबर चार दोस्तों सबसे भारी दोश और भैंकर बरबादी का कारण बनता है इसलिए मंगल बार शनी बार और ब्रहस्पति बार के दिन जितना जल्दी हो सके जल्दी उठने की कोशिश करें ये समय आपका विनाश कर सकता है शास्तरों में इस पश्ट बताया गया है की इन दिनों में देर से उठना ब्यक्ति पर कई सारे दोस लगा देता है जो की उसे कभी भी बरबाद कर सकते हैं दोस्तों आप बात करते हैं की सुबा में आखिर सही महूरत समय क्या है किस समय आपको उठना चाहिए तो चलिए ये भी जान लेते हैं दोस्तों ब्रह्म मुहूरत यानि इस समय विस्तर छोड़ देना चाहिए सुबा उठने का सही समय चार से साड़े पाँच बजे का माना जाता है इस समय उठना मतलब की काम्याबी को दर्शाता है इस समय उठने वाला व्यक्ति देपताओं और माता लक्ष्मी का प्रिये होता है दोस्तों जरूरी जानकारी जब कोई महिला पूरब और दच्छिर दिशा में सर करके सोती है तो पूरा परिबार धन धाने से भड़ जाता है खुशियां घर में ऐसे आती हैं जैसे मानो बरस्ता हुआ पानी इस दिशा में पुरुष और महिला दोनों को ही सोना चाहिए दोस्तों जो जाकता है बही पाता है और जो सोता है वो खो देता है ऐसे में अगर आप चाहते हैं कि माता लक्ष्मी आपके घर में अपना बास बना लें तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिकें जै माता लक्ष्मी माता रानी आपके घर से कभी न जाएं दोस्तों उमीद करता हूँ आपको हमारा ये प्रियास पसंद आया होगा इस वीडियो से आपने क्या सीखा और इस वीडियो में आपको सबसे ज्यादा क्या पसंद आया हमें कमेंट में जरूर बताएं और अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडिय को लाइक कर दीजिए और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि भविश्य में आने वाली हमारी सभी वीडियो इसको आप आसानी से देख सकें दोस्तों मैं मिलता हूँ आपसे एक ऐसी ही मो मोटिवेट, स्टै फियरलेस